चलिए शुरू करते हैं। टॉपिक रहेगा बेटे आपका क्लास 8th का cube and cube roots, worksheet number है 2, क्वेश्चन नंबर है 3, dav maths। ठीक है, तो थोड़ा सा ध्यान से समझते चलिएगा, क्वेश्चंस देखते रखते, देखते चलते हैं और इनका सॉल्यूशन डिस्कस करते चलेंगे। ठीक है, और इस वीडियो से पहले प्रीवियस वीडियो जरूर देख लीजिएगा जिससे कि अच्छा कॉन्सेप्ट बिल्ड हो। बस चलिए काम की बात शुरू करते हैं। क्या बोला जा रहा है कि भाई इवेल्युएट करना है। क्या करना है? इवेल्युएट करना है। फर्स्ट पार्ट है, सेकंड पार्ट है, थर्ड पार्ट है, इनको इवेल्युएट करना है, इनकी वैल्यू निकालनी है। <clears throat> किस तरीके से निकालेंगे चलिए देखते हैं। तो क्या कहा जा रहा है ये लीजिए। तो फर्स्ट क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट जिसके अंदर क्या बोला जा रहा है कि भाई इवेल्युएट कर दो इसको। क्या बोला गया है ध्यान से देखिएगा, cube root find करना है, cube root 8 multiply 125, इसका cube root आपने फाइंड आउट करना है। ठीक है जी, <coughs> तो किस तरीके से फाइंड आउट करेंगे चलिए देखते हैं। तो जब इस तरीके का कुछ आपको दिया जाए तो उसके अंदर क्या करना होता है, एक रूल याद रखिएगा, जैसे कि cube root of m multiply n। ठीक है, ये क्या हो जाता है, ये हो जाता है cube root of m multiply cube root of n। ये बेसिक सा रूल है जो मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया भी था, उसको थोड़ा ध्यान से देख लीजिए। चलिए अब इसकी बात करते हैं। तो अगर इसको सिंप्लीफाई करना है, इवेल्युएट करना है, तो ये आपको गिवन है। अब थोड़ा सा ध्यान से देखिए, cube root आपका एज it is, ठीक है, 8 को क्या लिख सकते हैं, 2 रेज टू पावर 3 लिखा जा सकता है, और 1 2 5 को क्या लिख सकते हैं, 1 2 5 को लिखा जा सकता है 5 का cube. बात समझे, 1 2 5 किसका cube होता है, 1 2 5 आपको पता होना चाहिए 5 का cube है, और 8 जो है ये आपको पता होना चाहिए 2 का cube है। बात समझ गए? ठीक है, तो ये आपने लिख लिया। अब जैसा कि मैंने आपको बताया ये पावर डिस्ट्रीब्यूट हो जाती है, तो ये क्या हो जाएगा, 2 रेज टू पावर 3 का cube root multiply 5 raise to power 3 का cube root. बात समझे। और cube root जैसे कि मैंने आपको पहले भी बता रखा है, अगर ये कहीं लिखा हुआ है तो इसका मतलब x का अगर cube root ऐसा कुछ कहीं लिखा हुआ है, इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है जी x raise to power 1 by three. ठीक है, तो इन द सेम वे इसका क्या मतलब हो जाएगा, 2 3 मल्टीप्लाई 1 अपॉन 3, ये पावर ये और ये वाली पावर यहां पर। सिमिलरली यहां क्या हो जाएगा, 5 3 मल्टीप्लाई 1 अपॉन 3, ये दोनों कैंसिल, ये दोनों कैंसिल, 5 2 10। बात समझे। तो सिंप्लीफाई करके हमें फाइनली क्या मिल रहा है, 10 मिल रहा है। ये जो फंडा है, ये जो फंडा है, जैसे कि cube root of x, ये जो मैंने आपको बताया x raise to power 3 है, ये क्या हो जाएगा, x raise to power 3, और ये वाली पावर जो होती है 1 बाई 3। ये Exponents and radicals में आपने पढ़ा होगा प्रीवियस क्लास के अंदर। ठीक है जी, तो कोई नई चीज नहीं है, बात क्लियर होगी। आंसर आपका 10 है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पार्ट देखते हैं क्या कहा जा रहा है नेक्स्ट पार्ट के अंदर। <clears throat> नेक्स्ट पार्ट, नेक्स्ट पार्ट में क्या बोला जा रहा है, थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा, बड़ी बड़ा नंबर दे रखा है। क्या है जी, नंबर है three three seven five multiply minus seven two nine ऐसे, और होल यहां पर पूछा गया cube रूट। बात समझ गए? तो इसे according to rule, according to which rule, cube root of m multiply n. इसका मतलब क्या है, cube root of m multiply cube root of n. बात समझ गए? इस रूल को आप अप्लाई करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, थ्री थ्री सेवन फाइव है, ये इसका हो गया cube रूट, और multiply cube root of minus seven two nine. अब इसको तो आपको पता होगा कि सेवन टू नाइन किसका cube होता है, ये होता है जी आपका नाइन का cube. बात समझ गए? ये तो हो गया नाइन का cube. ठीक है जी, इसकी और बात कर लेते हैं। तो इसको आप प्राइम फैक्टराइजेशन से निकाल लीजिए। थ्री थ्री सेवन फाइव है, ये लीजिए, सात पाँच बारह, तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अट्ठारह, तीन से हो जाएगा, एक एक तीन दो छः तीन पाँच पंद्रह, फिर तीन <laughs> तीन नौ तीन सात इक्कीस तीन पाँच पंद्रह, फिर तीन से तीन एक तीन दो छः तीन पाँच। अब यहाँ पर हो जाएगा फाइव, फिर ट्वेंटी फाइव, फिर फाइव एंड फाइव और फाइव यहाँ पर, तो तीन और तीन इसके ग्रुप में से जब आपने निकाला तो ये बन गया तीन और पाँच पंद्रह। इसका cube रूट क्या हो जाएगा पंद्रह, और इसका क्या आया माइनस नाइन। इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देना, you will get your answer. बात क्लियर है? कैसे? एक बार फिर से, इसका cube रूट इसका आया आपका फिफ्टीन और इस पूरे का आया माइनस नाइन, दोनों का product, you will get your answer. Is this clear? इस तरीके से क्वेश्चन आपने सॉल्व करना है। ठीक है जी, चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट पार्ट क्या बोला जा रहा है, उसे भी देख लेते हैं खटाखट से। <coughs> नेक्स्ट पार्ट है जी, क्या निकलवाया गया है हमसे, cube रूट है, फोर रेज टू पावर थ्री है और फाइव रेज टू पावर थ्री है। इस तरीके की फॉर्म में अगर कोई क्वेश्चन आता है तो समझ लीजिए बना बनाया आपको पूरा आंसर मिल गया है, इसमें कुछ नहीं करना होता। अकॉर्डिंग टू रूल ये पावर डिस्ट्रीब्यूट होगी, four raise to power three cube root multiply five raise to power three और यहाँ पर cube रूट, ये कैंसिल हो जाएगा आ गया फोर, और ये कैंसिल हो जाएगा आ गया फाइव। एक स्टेप और लिख दीजिएगा कुछ इस तरीके से, यहां देख लो, four raise to power three multiply one upon three. ठीक है, ये cube रूट कहाँ चला जाएगा, जैसे कि मैंने बताया cube रूट किसके बराबर होता है, इसके बराबर होता है जी। ठीक है, इन द सेम वे हमने इसे लिखा और एक बार फिर से यहाँ पे देखिए ये क्या है, फाइव है, फाइव के साथ थ्री है, मल्टीप्लाई वन बाई थ्री, ये कैंसिल आउट हो गए, तो फोर मल्टीप्लाई फाइव बचा पांच चौक बीस, ये आपका आंसर है। Is this clear? कोई दिक्कत परेशानी मेरे हिसाब से नहीं होनी चाहिए। ठीक है जी, चलिए तो ये बात क्लियर हो गई। मूव किया जाए नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। ये लीजिए, cube roots पूछे गए हैं। Find the cube roots of the rational numbers. अब रेशनल नंबर्स हैं, इनका cube रूट आपसे पूछा जा रहा है। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है जी, 4913 बोला गया और अपॉन में 3375 बोला और इसका आपसे cube रूट पूछा है। तो एक रूल याद रख लेना, रूल क्या होता है, अगर कुछ इस तरीके का है, m m अपॉन n है और यहां पर cube रूट है, तो इसका मतलब होता है cube root of m upon cube root of n। Is this clear? इस चीज का थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, दिस इज द रूल जिसे आप अप्लाई करेंगे। अब इसके अंदर जब आप इसे अप्लाई करते हैं तो ये बन जाएगा cube root of 4913 और ये बन जाएगा cube root of 3375। बात समझ गए? अब इसका निकाल लो, 4913 का क्या आता है, 4913 देख लेते हैं, 9 4 13 14 15 16 17, किससे होता है, किससे होगा ये, 7 से होता है, नहीं, 13 13, 4913, 4913, 13 से डिवाइड होता है, 13 3 39, ठीक है, 10 आ गया, 13 से नहीं होता, किससे होगा ये, 4913, 5 7 11 13, 17 से देख लेते हैं, 4913 किससे हो रहा है, 17 से, 2 34, 9 में से 4 गया 5, 4 में से 3 गया 1, 1 उतार लो, 8 7 56, 5 8 1 8, 9 11 12 13, ठीक है, तो 11 में से 6 गया 5, 4 में से 3 गया 1 और यहां पर आ गया ये 9 7 तिरसठ, हाँ 9 पे, तो 289। ये देखिए ये 17 से होता है जी, बड़ा नंबर था, थोड़ा सा टाइम लग गया, 17 फिर 289, फिर यहाँ पर 17, फिर 17 और यहाँ पर गेम ओवर, कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो ये 17 का cube है जी, इसका cube रूट आपका 17 आ जाएगा और ये इसके ये किसका cube रूट है इसे भी पता लगा लेते हैं। 3375 किसका है जी, 3375, 3375 भी आप करके देख लीजिए, तीन तीन छः, छः पाँच ग्यारह और सात अट्ठारह, ये 3 से होगा। कहाँ गया जी 3375, चलो इसे करके देखते हैं। अभी वैसे किया था, 3 1 1 3 2 6 3 5 15 3 3 9 10 11 3 7 21 3 5, फिर 3 1 3 2 3 5 फिर 5, पच्चीस और उसके बाद पाँच, फिर पाँच और फिर पाँच और एक, तो पाँच तीन पंद्रह। ये किसका है? पंद्रह का है जी। तो कहने का मतलब क्या हो गया, ये जो cube रूट है आपका, ये वाला है आपका पंद्रह का, ऊपर वाला है आपका सेवनटीन का, तो अल्टीमेट आंसर आपका seventeen upon fifteen. I hope बात समझ आ गई होगी। ठीक है जी, तो इस तरीके से क्वेश्चन चलाना है, कोई दिक्कत परेशानी आपको होनी नहीं चाहिए। ठीक है, और कोई भी दिक्कत है तो आप कमेंट सेक्शन में बोल सकते हैं। ठीक है, चलिए, तो ये समझ आ गया किस तरीके से होगा। ठीक है, चलिए ये समझ आ गया है तो नेक्स्ट पार्ट इसका लेते हैं। भाई मजेदार सा क्वेश्चन है। बोला गया 512 है, माइनस है और ये है 343, इसका हमें निकालना है cube रूट। तो रूल वही रहेगा, ये हो जाएगा cube रूट ऑफ 512 और नीचे आ जाएगा cube रूट ऑफ 343। ये माइनस है तो यहाँ माइनस। अब मैंने आपको एक रूल सिखा रखा था, रूल क्या था जी, cube root of m minus m है तो ये हो जाएगा cube root of m minus बाहर आ जाता है, वो इसमें लगाएंगे। आपको पता है किसका cube है, ये 8 का है, माइनस एट, और नीचे क्या है सेवन का है, तो minus eight by seven, this will be your answer. कोई दिक्कत परेशानी इसमें आपको होनी नहीं चाहिए। ठीक है जी, सीधा इनके cube आपको याद होने चाहिए, एक बार देख लेते हैं। एक का cube एक है, दो का cube आपका आठ है, तीन का cube अगर हम निकालते हैं तो ये सत्ताईस है, चार का cube है तो चौंसठ है, पाँच का cube है तो एक सौ पच्चीस आएगा, छः का cube है तो दो सौ सोलह, सात का cube है तो तीन सात तीन आएगा, तीन चार तीन, ठीक है। आठ का cube है तो ये आएगा पाँच सौ बारह, नौ का cube है तो ये आएगा सात सौ उनतीस। ये आप याद कर लीजिएगा जैसे कि मुझे याद है। ठीक है, तो एक चीज आप ध्यान रखिएगा, क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए थोड़ा सा दिमाग में आपके कुछ स्टैंडर्ड रूल्स और कुछ चीजें होनी चाहिए। ठीक है, चलिए, तो ये बात क्लियर हो गई। ठीक है जी, चलिए इसे हटाते हैं। ठीक, नेक्स्ट पार्ट लेते हैं इसका और पेड़ डालते हैं। चलिए, मजेदार। <coughs> क्या बोला जा रहा है जी, माइनस छह आठ छह है और नीचे है माइनस दो छह छह दो, इसका हमसे पूछा गया cube रूट। ठीक है, तो ध्यान देने वाली बात क्या है कि अगर ये फ्रैक्शन यहाँ पे सिंप्लीफाई होती है, सिंप्लीफाई होती है तो सबसे पहले उसे सिंप्लीफाई करो, माइनस से माइनस उड़ाओ, दो से कैंसिल होता है, दो तीन छह, दो चार, दो तीन छह, दो एक, दो तीन, दो तीन, दो एक, तो ये बन गया आपका थ्री फोर थ्री अपॉन में वन थ्री थ्री वन, इसका cube रूट।
ठीक है, तो कैसे करेंगे? अब आपको पता है कि भाई थ्री फोर थ्री जो cube रूट है इसका ये है सेवन का, और वन थ्री थ्री वन जो है, ध्यान से देखो, ध्यान से देखो, ठीक है, इसका अगर मैं cube रूट निकालता हूं तो ये आएगा ग्यारह। तो अल्टीमेट आंसर मेरा बना सात बटा ग्यारह। बात समझ गए? तो इस तरीके से क्वेश्चंस निपटाने, आई होप बात समझ आई होगी। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.